Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
संघ, संघ की शरण में जाना, संग संग रहना, साथ साथ रहना, दूसरों का संघ और उनका संघ जो सारे देश पे राज करते हैं, और संयुक्त राष्ट्र संघ और भारत गणराज्य संघ, संघ यानी कि संघ एक महत्वपूर्ण शब्द है, बिना संघ के राज नहीं मिल सकता। इसलिए जो लोग सत्ता की चाबी ढूंढना चाहते हैं उनको भी संघ की आवश्यकता पड़ेगी। जो कोई भी काम करना चाहता है उन्हें संघ की आवश्यकता पड़ेगी, चाहे कोई व्यापार करना चाहे, चाहे कोई राजनीति करना चाहे, चाहे कोई पढ़ाई करना चाहे, जो भी रास्ते हैं उन सब में संघ की आवश्यकता पड़ेगी। आप संघ के विरोधी हो सकते हैं पर संघ के बिना काम चलेगा नहीं। इसलिए संघ का विरोध करें या संघ का समर्थन करें, पर संघ में रहें, संघ में रह के संघ का विरोध करें तो भी फायदा होगा। पर संघ में नहीं रहेंगे और संघ का समर्थन करेंगे तो कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि फिर संघ में है नहीं। इसलिए संघ बहुत महत्वपूर्ण इकाई है। आप कुछ भी करें पर संघ में रहना पड़ेगा, कुछ भी करें। यहाँ भारत के अंदर जो संघ को नुकसान पहुंचाते हैं वो उनतीस लाख संगठन तो है ही, इसके अलावा ऐसे लाखों लोग भी हैं जो अकेले अकेले चलते हैं, जिनको संगठन भी नहीं अच्छे लगते हैं और संघ तो वो संघ से तो दूर दूर भागते हैं, उनका तो कहीं मतलब नहीं है। वो एकल सेना, एकल आर्मी, वन आर्मी मैन सोच के काम करते हैं। उनको लगता है कि वो अकेले इतने बुद्धिजीवी हैं, अकेले इतने जानकार हैं और अकेले उनकी इतनी प्रसिद्धि है और अकेले वो इतने बढ़िया भाषण देते हैं और लाखों लोग उनको फॉलो करते हैं, उनको सुनते हैं, उनको जानते हैं, उनको बुलाते हैं, उनको पैसा देते हैं। तो वो अब खुदा हो गए, अब वो कुछ भी चाहे तो कर सकते हैं। इसलिए वो किसी संगठन में भी नहीं जाते। संघ की तो बात ही बहुत दूर की है, वो और भी ज़्यादा घातक हैं, क्योंकि संगठन वालों से तो ये उम्मीद है कि वो देर सवेर अपने अपने संगठनों को समेटेंगे, इकट्ठा करेंगे, संगठनों के लोगों का दबाव पड़ेगा और वो इकट्ठे हो जाएंगे। पर अकेले का क्या करोगे? जो अकेला ही घूम रहा है, जो अकेला ही चल रहा है, जो चार्ज्ड है और जो इधर उधर मुंह मारता घूम रहा है, उसका क्या इलाज करोगे? उसे कैसे पकड़ोगे? उसे कैसे जकड़ोगे? और वो सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं। इनको स्टार्स बोलते हैं, स्टार्स, तारे बोलते हैं, तारे बहुत तेज़ी से चमकते हैं, बहुत तेज़ी से बुझ जाते हैं, आते रहते हैं, जाते रहते हैं।
तो तारों को इग्नोर करना सीखिए, तारों को देखना छोड़िए। इन तारों से सूरज जैसी रोशनी नहीं मिलती, इन तारों में कोई पढ़ नहीं सकता। इन तारों की लाइट से सिर्फ थोड़ी देर के लिए मनोरंजन तो हो सकता है कि अरे देखो वो तारा टूट गया, अरे देखो वो तारा चमका और वहाँ तक गया और टूट गया। जैसे गर्मियों के दिनों में जब हम ऊपर सोते थे अपने गाँव में, तो आसमान में तारे चलते रहते थे और उनको देखते देखते नींद आ जाती है। बस इतना मनोरंजन करिए। पर तारे को अगर दिल से लगा लेंगे, स्टार को दिल से लगा लेंगे, तो संगठनों से भी ज़्यादा बुरा नुकसान होगा। मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ और ये वीडियो लक्ष्मण यादव जैसे जो लोग हैं उन तक पहुंचाना चाहिए। ऐसे बहुत सारे स्टार्स हैं, क्योंकि अब वो नुकसान ज़्यादा कर रहे हैं। पहले स्टार्स कैसे बनते हैं, कैसे बनाए जाते हैं, उनको समझ लीजिए। स्टार्स थोड़ी देर के लिए चमकते हैं, उनमें ऊर्जा का संचार थोड़ी देर के लिए होता है। खास तौर से ये कोई टुकड़े टाइप के होते हैं जो यूनिवर्स में आते हैं और घर्षण से उनमें आग लगती है और चमक जाते हैं और फिर वो बुझ जाते हैं। उनको हम स्टार्स बोलते हैं, टूटता हुआ तारा। तो ये अकेले होते हैं, ये किसी की नहीं सुनते। इन्होंने दो चार किताबें पढ़ ली होती हैं और सरकार इनको कोई सर्टिफिकेट वगैरह दे देती है, कोई डिग्री विग्री का सर्टिफिकेट या ये कहीं कुछ बुद्धिजीवी का सर्टिफिकेट मिल जाता है। होते नहीं है पर इनको मिल जाता है। बुरा लग सकता है किसी को, कोई कह सकता है कि हम पढ़े लिखे आदमियों को ये कह दिया कि हम बुद्धिजीवी नहीं हैं, सरकार हमको सर्टिफिकेट देती है। क्योंकि सरकार कुछ लोगों को अगर पढ़ाई का सर्टिफिकेट देती है तो इसका मतलब ये नहीं कि बाकी लोग बुद्धिहीन हैं या बाकी लोगों में बुद्धि नहीं है या बाकी लोगों में समझ नहीं है। हर एक व्यक्ति में बुद्धि होती है, हर एक व्यक्ति बुद्धिजीवी है। सम्यक इस्तेमाल करे, सही इस्तेमाल करे तो समाज के हित में होती है, असम्यक इस्तेमाल करे, असम्य इस्तेमाल करे तो समाज के हित में होती है। पर बुद्धिवान सभी होते हैं, बुद्धिजीवी सभी होते हैं। किसी को मौका मिलता है ज़्यादा काम करने का, किसी को मौका मिलता है कम काम करने का, किसी को मिलता है हाथ पैर की स्किल का, किसी को मिलता है पढ़ाई लिखाई का। पर पढ़ाई लिखाई डिग्री वाले बुद्धिजीवी होंगे, अगर ऐसा होता तो अधिकार जाते नहीं। बहुत सारे लोग हैं फिर भी अधिकार चले गए और ये इकट्ठे भी नहीं है। तो क्या समस्या है? समस्या ये है कि डॉक्टर लक्ष्मण यादव जो असिस्टेंट प्रोफेसर थे, सरकार ने उन लायक नहीं समझा कि उनको नौकरी पर रखा जाए। सरकार की मर्जी, सरकार जिनकी होती है उनके सहारे पर चलती है, चलनी चाहिए, क्योंकि सरकार उन्होंने बनाई है, मेहनत की है, तो अपने अपना नुकसान क्यों देखेंगे? अगर कोई उनको सीधे सीधे नुकसान करे तो क्यों झेलेंगे? अगर प्रतिपक्ष भी ये काम करेगा तो वो भी ऐसे करता है। सरकार का एक ही पूरा करेक्टर होता है कि सरकार अपने फ़ायदे के लिए काम करती है, वो नुकसान नहीं उठा सकती किसी भी हालत में, क्योंकि उनका तंत्र, उनका सिस्टम खत्म होता है। पर इतनी हाय तौबा क्यों?
एक अगर नौकरी चली गई तो इतना बखेड़ा क्यों? एक प्राइवेट नौकरी, एक एडॉक नौकरी चली गई तो इतना बखेड़ा क्यों? और उनका क्या जिनके पास नौकरी नहीं है? और उनका क्या जो हज़ारों लोग हैं जिन्होंने पीएचडी की है, डॉक्टरेट की है, या जो इस काबिल हैं कि नौकरी मिले, अच्छी नौकरी उन जिनको मिली ही नहीं। एक तो मिलने के बाद चली गई, और जिनको मिली ही नहीं उनका कितना अफसोस करें, और उनका कितना अफसोस करें जिनको बेचारों को पढ़ने का मौका भी नहीं मिला। इसलिए यहाँ एक व्यक्ति के लिए अफसोस करना या एक व्यक्ति के लिए रोना ये व्यक्तिगत हो जाता है, खासतौर से उसकी रोजी रोटी के लिए। अगर कोई व्यक्ति चौदह साल से कहीं नौकरी कर रहा है और यूट्यूब से पंद्रह लाख रुपए कमा चुका है या यूट्यूब से पैसे कमा रहा है, तो पैसे की कमी नहीं है, रोजगार है उसके पास। यूट्यूब से लोग छः छः लाख रुपए कमा रहे हैं। ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ, जब यहाँ आए थे तो खाने खराब थे बिहार से, और आज उनके दो दो तीन तीन मकान हैं, और जो छः लाख रुपए महीने यूट्यूब से फीस के रूप में आते हैं, और इसके अलावा उनको कैमरे सैमरे दुनिया भर के जो मदद है और जो डायरेक्ट लोग भेजते हैं वो मिलते हैं। दसियों बीसों लाख रुपए महीने लोग कमा रहे हैं। व्यापार है जिसका चल जाए ठीक है, इसमें कोई ऐतराज़ नहीं है, क्योंकि लोग उनसे भी ज़्यादा कमा रहे हैं। इसमें कोई अच्छा मानने की बात नहीं, इसमें कोई बुरा मानने की बात नहीं। पर हाय हाय किस लिए है, पर रोना धोना किस लिए है, पर इमोशनल गेम किस लिए है? आप कोई पहले व्यक्ति नहीं हो जिसके साथ में ऐसा हुआ है, और आप कोई अंतिम व्यक्ति भी नहीं हो। अगर आपने समाज का काम करना ही है तो स्टारडम को छोड़िए ना। यहाँ कितने लोग हैं जो ज़मीन में और मिट्टी में मिल गए, यहाँ कितने लोग हैं जिनका आता पता भी नहीं है जिन्होंने पूरा काम किया। मैं ऐसे बहुत सारे परिवारों को जानता हूँ और आप भी जानते होंगे जिन्होंने bamcef में रहते हुए जब साहब Kanshiram जी के साथ थे तो अपना सब कुछ दे दिया और आह नहीं भरी, उनका कोई नाम भी नहीं जानता। कितने भिक्खु थे जिन्होंने पचास हज़ार भिक्खु थे जिन्होंने घर छोड़ दिया, शादी नहीं की और जो एक एक टाइम की रोटी पर रहते थे। कितनी सारी भिक्खुनी थी जो एक टाइम की रोटी पर रहती थी, वो भी मिली या नहीं मिली, और उन्होंने समाज को परिवर्तन करने के लिए पूरा जीवन लगा दिया और वो मर गए, उनके नाम नहीं, उनके गाँव नहीं, और कभी उन्होंने आह नहीं भरी। तो अगर आप सच में समाज का काम करने वाले हैं तो व्यक्तिगत एक नौकरी, प्राइवेट एक एडॉक की नौकरी जाने पे इतना शोर क्यों मचा रहे हैं? आपको पढ़ाना है, आप पढ़ाइए, पढ़ाने के बहुत तरीके हैं। आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी में चले जाइए, आज आप मुस्लिम यूनिवर्सिटी में चले जाइए, जहां आपकी मनपसंद सरकार है वहां चले जाइए, वहां इंटरव्यू दीजिए, वहां पढ़ाइए। और किसी ने मुझे बताया, मैंने व्हाट्सएप पर देखा कि उनको बिहार में नौकरी मिली थी, परमानेंट नौकरी मिली थी, पर बिहार की नौकरी नहीं की उन्होंने। बिहार में करते, बिहार में नौकरी मिली थी तो वहाँ कुछ लोगों को पढ़ाते सिखाते। ये मेरे पास स्टेटमेंट है जो फेसबुक पे आई हुई है और मैंने उसको रिकॉर्ड कर लिया, इस वीडियो में हम लगाएंगे उसको। मैं इसलिए अब आपको बता रहा हूँ क्योंकि सारा समाज एक व्यक्ति के इमोशंस में, एक व्यक्ति को बचाने के लिए या एक व्यक्ति के पीछे जाएगा, सारी ऊर्जा वहाँ लगाएगा, तो जीतेगा कैसे? क्योंकि उनका काम है, उनका काम है कि समाज में वो पहले एक व्यक्ति को हाईलाइट करते हैं, शुरू में नहीं रोकते। अगर चाहते तो पहले दिन नौकरी से निकाल देते, आइडियोलॉजी के अगर उन्हें लगता था अगेंस्ट, पर नहीं, वो ऐसा नहीं करते। वो पहले चढ़ाते हैं, वो पहले ऊपर पहुंचाते हैं और फिर पटकते हैं नीचे। एक, एक मिसाल बनाते हैं, एक झंडा बनाते हैं कि देखो तुम्हारा ये आदमी जो इतना ऊपर गया, और ऊपर भी वही पहुंचाते हैं, और उसके बाद हमने कैसे नीचे पटक दिया, अब ऊपर मत जाना। समाज के लिए और ज़्यादा नुकसान होता है। सोचने की बात है कि अगर मान लो एक भाषण के बाद नहीं हटाया, दो के बाद नहीं हटाया, चार बार कहने के नहीं हटाया, तो हटा कब रहे हैं? क्या कारण है? कौन चला रहा है इसको, क्या चला रहा है, तो समझ नहीं है इतनी। फिर आप अकेले चलते हो, आप किसी संगठन को अपने इस लायक नहीं समझते कि वो संगठन में आप काम करो, क्योंकि वहाँ दरी बिछानी पड़ेगी, वहाँ जो पुराने लोग हैं उनके साथ बैठना पड़ेगा, उठना पड़ेगा। पर आप समझते हो कि आप ज़्यादा काबिल हो, आपकी लोग माने, तो लोग आपकी क्यों माने, लोग आपकी क्यों बात माने? आप जो बोलते हैं, यानी एकल व्यक्ति जो बोलता है वो अपना विचार देता है, वो संगठन का विचार नहीं होता, वो संघ का विचार नहीं होता। हम यहाँ संघ में काम करते हैं, मजाल है किसी की कोई जो दस नियम से हटके बोल जाए, दो मिनट में संघ हाथ हो जाता है, दो मिनट में निकाल के बाहर खड़ा कर देते हैं। यहाँ संघ में जुड़ने जुड़ने के अलावा कोई मजाल है कोई राजनीति की बात कर दे, मजाल कोई यहाँ जात की बात कर दे, मजाल यहाँ जो किसी बड़े आदमी का नाम ले या किसी का कोई दुश्मन दुश्मन करे, यह नियम पास है, पूरा संघ पास करता है। हमें क्या कहना है क्या नहीं कहना है, हम बंधे हुए हैं नियम में। पर एकल व्यक्ति नहीं बंधा होता है, उसको जहाँ तालियां ज़्यादा मिलती हैं, जहाँ उसको मानदेय ज़्यादा मिलता है, जहाँ टिकट बढ़िया हवाई जहाज़ का मिलता है, जहाँ बढ़िया होटल का मिलता है, जहाँ ज़्यादा लोग दिखाई देते हैं, जहाँ ज़्यादा फोटो खींचते हैं, जहाँ ज़्यादा फैन फॉलोइंग हो जाती है, वो जोरदार भाषण देता है। और भाषण भी क्या होता है? फायरिंग होता है, आग उगलने वाला होता है, उग्रता भरा होता है। वो हमेशा उग्र बोलेगा क्योंकि उसके पास कोई विचार नहीं है, उसके पास कोई काम नहीं है, उसके पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, वो फ्री एलिमेंट है। ऐसे फ्री एलिमेंट हर जगह मिलेंगे आपको, जो मंचों को ढूंढते रहते हैं, जो टिकट ढूंढते रहते हैं हवाई जहाज का मिल जाए। उनको लगता है कि जो उन्होंने बोल दिया वो ठीक है, पर गलती खाली फ्री एलिमेंट की नहीं है, ऐसे फ्री की स्पीकर्स की नहीं है जिनके पास कोई विचार नहीं है, कोई संगठन नहीं है, कोई आइडियोलॉजी नहीं है और संघ तो है ही नहीं। गलती हमारी है क्योंकि हम ऐसी फायरिंग स्पीच पे, आग उगलने वाली स्पीच पे, विद्रोह वाली स्पीच पे तालियां बजाते हैं। समाज में दो तरह के लोग होते हैं, एक शांति से आंदोलन करने वाले होते हैं, एक उग्र होते हैं। पर हमारे जितने भी लोग हैं वो तो समता के, करुणा के, शांति के लोग हैं। उन्होंने तो अपने जितने भी आंदोलन जीते हैं वो समता से जीते हैं, शांति से जीते हैं। हमारी हिस्ट्री नहीं है आज तक भी कि हमने उग्रता से कोई आंदोलन किया हो या जीता हो, एक उदाहरण नहीं हमारा कहीं मिलता। फिर हम काहे उग्र होते हैं? कोई हम युद्ध के सिपाही तो है नहीं कि अंग्रेजों की सेना में इकट्ठे हो गए और हमने महारों का युद्ध लड़ा और जीत गए, क्योंकि अगर हम सिपाही हैं तो फिर तन मन से लड़े हैं। पर जब हम समता का आंदोलन करते हैं तो हम शांति से काम लेते हैं, तब हम शांति से रहते हैं, तब हम शांति की बात करते हैं।
तो पर एकल जो व्यक्ति होता है, अगर वो शांति की बात करेगा तो सुनेगा कौन? अगर वो समता की बात करेगा सुनेगा कौन? अगर वो ठंडी बात करेगा तो सुनेगा कौन? उसको कौन टिकट देगा? कौन हवाई जहाज़ बुलाएगा? कहाँ उसका वीडियो चलेगा? कहाँ उसको पैसा आएगा? इसलिए वो एक भंवर चक्कर में फंसता है। वो फंसे कोई दिक्कत नहीं, पर हम क्यों फंसे? हमारा क्या कारण है? इसलिए सारे लोगों को लगता है कि लक्ष्मण यादव के साथ में गलत हुआ है, सारे लोग एक तरफ जा रहे हैं। आज लक्ष्मण यादव के, के साथ में गलत, गलत हुआ है, उससे पहले रतनलाल जी के साथ में हुआ, उससे पहले रितु सिंह जी के साथ में हुआ, पर तीनों अलग-अलग हैं, साथ नहीं हैं। और यूनिवर्सिटी में इतने सारे प्रोफेसर और भी हैं, पर वो यूनिवर्सिटी की प्रोफेसरों की एसोसिएशन में भी नहीं है। रतनलाल जी पहले कम्युनिस्ट थे और ये लक्ष्मण यादव जी पहले कम्युनिस्ट थे, चार पाँच साल से। इनका कम्युनिस्ट में कोई पूछता पाछता नहीं, कम्युनिस्ट में कोई ऐसा कुछ होता नहीं। डॉक्टर Ambedkar पे आ गए, डॉक्टर Ambedkar पे आ गए, लोगों को अच्छा लगा। डॉक्टर Ambedkar की स्थिति बड़ी मजबूत है क्योंकि उनका विचार बड़ा मजबूत है, इसलिए लोग हाथों हाथ ले लेते हैं। दो मिनट में हीरो बना देते हैं, दो मिनट में स्टार बना देते हैं। कुछ गलती हमारी भी है क्योंकि हम बहुत ऐसे स्टार बनाते हैं, फिर स्टार भुज जाता है, हम नया स्टार पकड़ लेते हैं, हम ही स्टार बना रहे हैं, स्टार ला रहे हैं। ये गलती हमारी है, हमको स्टार नहीं बनाने चाहिए। हमको उस आदमी की स्पीच नहीं करानी चाहिए जो कम से कम किसी संगठन से ना जुड़ा हो। संघ से जुड़ा हो तो बेहतर है, पर संघ में आए कौन? क्योंकि संघ में आएगा तो नियम में बंधना पड़ेगा, तो मुंह बंध जाएगा। यहाँ तो वही बोलेगा जो संघ का विचारधारा है। संगठन वालों में भी रिस्ट्रिक्शन होती है, संगठन वालों के अगेंस्ट भी नहीं बोल सकता। तो क्यों आए कोई आदमी? उनको लगता है कि उनकी फ्रीडम जा रही है। आपकी फ्रीडम, आपकी जो फ्रीडम, आपकी जो फ्रीडम है वो किसी संघ या किसी संगठन से बड़ी नहीं है। समझिए इस बात को, अगर आप बुद्धिजीवी हैं तो। इसलिए जो फ्री एलिमेंट हैं, जो ये फ्री स्पीकर हैं, जो ये घूमते हैं, जिनको हम टिकट देते हैं, जिनकी फायरिंग स्पीच होती है, उनसे ज़्यादा नुकसान हो रहा है संगठन से ज़्यादा, क्योंकि लोगों की और हमारी बहुत एनर्जी इस पर चली जाती है, बहुत ऊर्जा जाती है, हमारा सारा सिस्टम इस पर चला जाता है। तो दो लोगों का काम ऐसा है, एक तो यूट्यूबर्स का, क्योंकि यूट्यूबर्स जितने भी हैं वो नए नए लड़के हैं। यूट्यूबर यहाँ कोई बहुत ज़्यादा परिपक्व लोग नहीं आए हैं अभी, कोई बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे या जिन्होंने कोर्स किया हो, इसका जो जर्नलिज्म होता है उसका कोर्स किया हो, या किसी बड़े बड़े घराने के हाउस के हो, ऐसे नहीं है हमारे पास में। ये ऐसे यूट्यूबर हैं कि अगर इनकी वीडियो में आग नहीं होगी तो कोई पकड़ेगा नहीं, और अगर इनकी वीडियो नहीं चले लाख दो लाख तो इनको पैसा मिलेगा नहीं। एक लाख वीडियो चलता है तो डेढ़ हज़ार रुपया मिलता है, तो एक लाख कम से कम चले तो इनको फायरिंग स्पीच ढूंढनी होती है, तो ये आग उगलवाने के पसंद करते हैं या बोलते हैं। तो यूट्यूबर और ये जो स्टार्स हैं इन दोनों से बच के रहना चाहिए और इनका वीडियो भी देखना बंद कर देना चाहिए। ये हमको नुकसान पहुंचा रहे हैं।
जितने भी फ्री स्पीकर्स हैं जो बोलते हैं, वो कभी ये नहीं कहते संगठनों को आप काहे अलग अलग हो भाई। अपनी स्पीच में कोई भी यूट्यूबर ये नहीं कहता, या यूट्यूबर जो जितने भी लोग हैं वो ये नहीं कहते कि सारे संगठन अगर इकट्ठे हो जाते तो हमारी समस्या ही खत्म हो जाती। जित स्पीकर जितने भी होते हैं, ये फ्रीलांसर वाले फ्री स्पीकर जितने भी होते हैं, स्टार्स, ये मंच ढूंढते हैं। अगर ये किसी मंच पर जाके उस मंच वाले को ये कह देंगे, ओए तू अलग संगठन क्यों लगा रहा है भाई, एक साथ क्यों नहीं लगा रहा, तो वो दोबारा बुलाएगा नहीं, हवाई जहाज का टिकट भी नहीं देगा, तो उसका स्टारडम खत्म हो जाएगा, उसका जो तारे वाला जो ऑरा है वो खत्म हो जाएगा। तो कोई आदमी जो स्टार बना है बड़ी मुश्किल से, वो क्यों अपना स्टारडम खत्म करेगा? वो तो इस बात को समझता है, पर हम क्या समझते हैं? हमको समझना चाहिए कि जो ये स्पीकर है, जो ये यू यूट्यूबर हैं, इनसे कोई अधिकार बचा नहीं आज तक, सिवाय इसके कि जो इनके अपोजिट लोग हैं जिनको ये बोलते हैं, चाहे वो सरकार है, चाहे सरकार में बैठे हुए लोग हैं, चाहे वो सरकारी नीति है, चाहे कोई ब्राह्मण है, चाहे कोई देवी देवता है, मोस्टली इन्हीं सब्जेक्ट्स पर बोलते हैं, या हिंदू मुस्लिम है। इससे सामने वाले को ऊर्जा मिलती है, वो एनलाइटेड होता है, उसमें चमक आती है, उसका जो एजेंडा है वो आगे बढ़ता है। और फिर उसके बाद में वो स्टार्स को जब देखते हैं कि स्टार ज़्यादा चमक रहा है तो उसको बुझा देते हैं, फिर दूसरा स्टार आता है, फिर तीसरा आता है। और जब स्टार्स को मारा जाता है या स्टार्स को ख़त्म किया जाता है या स्टार को प्रताड़ित किया जाता है तो स्टार रोता है और हम इमोशनली उससे अटैच हो जाते हैं और हम अपनी सारी ऊर्जा और कई मायनों में तो हम कई के लाख रुपए भी उसको दे देते हैं मदद करने के नाम पे और स्टार्स को बचाने के नाम पे। तो हमारी ऊर्जा, हमारी शक्ति गई कहाँ और हमें मिला क्या, इसका हमें विश्लेषण करते रहना चाहिए, इसको हमें सोचना चाहिए। जो व्यक्ति स्टार बन के स्पीच देता है, क्या वो सोसाइटी की स्पीच है? क्या वो समाज की स्पीच है? क्या समाज ने उसको कहा है? क्या वो किसी संगठन की स्पीच है? क्या वो संघ की स्पीच है? क्या वो संघ की बात है? वो नहीं होती, वो उसकी अपनी खुद की बात होती है, वो व्यक्तिगत बात होती है। तो व्यक्तिगत बात के लिए सामाजिक दंड क्यों? समाज को दंड सहे, समाज को मदद करे। जब आप समाज के साथ नहीं, जब आप समाज के संगठन के साथ नहीं, जब आप समाज के संघ के साथ नहीं, जब आप अकेले हैं तो अपनी इच्छा से हैं, अपने आप से हैं। समाज ने नहीं कहा आपको कि इतना उग्र बोलना है, समाज ने कहा था कि इकट्ठे होना है, आप इकट्ठे नहीं हुए, आप अपनी जमात में भी इकट्ठे नहीं हैं, औरों की तो बात छोड़िए। तो फिर समाज से मदद क्यों, समाज से अपेक्षा क्यों, फिर समाज को इमोशनली ब्लैकमेल क्यों, फिर समाज को क्यों भटकाते हैं? तो समाज भी हमारा बड़ा सीधा साधा है, भोला भाला है, उनको लगता है अरे हमारा आदमी है। ये ठीक ऐसे है जैसे मैं आपको बताता हूँ कि जंगल के अंदर जो एक दूसरी सेना होती है, दो सेना लड़ती हैं आपस में, तो किसी सेना के हाथ में अगर विरोधी सेना का कोई सिपाही आ जाए तो वो उसको जंगल में पेड़ से बांध देते हैं और पेड़ से बांध के उसमें उसके जो घाव होते हैं उसमें नमक भर देते हैं और उसको पेड़ से बांध देते हैं और फिर छुप जाते हैं जगह जगह। और वो नमक के घाव से जो सिपाही है वो चिल्लाता है, उसकी चिल्लाहट सुन के उसके साथी आते हैं उसे बचाने के लिए, और जब उसके साथी आ रहे हैं तो वो भी मारे जाते हैं क्योंकि वो घात लगा के बैठे हुए हैं। तो ये शहीद किए जाते हैं। पर हमें इतनी समझ होनी चाहिए कि हमें क्या करना है, क्या नहीं करना है। इसलिए जितने भी ये स्टार्स हैं इनको हमें रिकॉग्निशन नहीं देनी है, इनको पहचान नहीं देनी है। इनको ये कहना है कि भाई रे, अगर आपने बोलना ही है तो जुड़ने और जोड़ने पे बोलो। एक स्पीच नहीं जो जुड़ने जुड़ने पे हो। कैसे बोलेंगे? जिसकी मंच पर जाते हैं अगर उसको जुड़ने जुड़ने का उपदेश दे दिया तो बुलाएगा नहीं। और सभी की स्पीच पर जाते हैं जैसे दावत हो रही हो, सभी में, क्योंकि वो तो स्टार्स हैं, उन्हें क्या लेन देना। उन्होंने ज़िंदगी में ना कोई मंच लगाई, ना उनका कोई संगठन, ना उनका कोई संघ, ना उन्होंने रुपया पैसा खर्च किया, ना उन्होंने दरी बिछाई, ना वो कभी गए, ना वो कभी आए। वो वीआईपी ट्रीटमेंट लेते हैं, बीच में बैठते हैं, अपना भाषण देते हैं, कई बार धमका भी देते हैं, हवाई जहाज़ का टिकट लेते हैं, बढ़िया होटल लेते हैं, और उनकी मर्जी है अगर वो मुख्य अतिथि उनका नाम छप गया और वो नहीं आए तो फिर कार्यक्रम करने वाले की आफत आ गई, क्योंकि उनका मुख्य अतिथि नहीं आया तो बोले कौन। तो ये ट्रेंड जो मुख्य अतिथि वाला, जो आयोजक वाला है, वो भी हमें छोड़ देना चाहिए। जो स्टार्स को बुलाते हैं उनको भी छोड़ देना चाहिए। इसका जिस कार्यक्रम में स्टार्स बोलते हैं वो भी छोड़ देना चाहिए। जिस कार्यक्रम में ये तारे या जिस वीडियो में बोलते हैं वो भी छोड़ देना चाहिए। आप सोच लीजिए, आप चिंतन मनन कर लीजिए, इससे कोई फ़ायदा हुआ तो बताएं। कोई कहे कि समाज को जागरूक करते हैं, भाई जागरूक नहीं करते हैं, उग्र करते हैं। जागरूक में और उग्र में बड़ा अंतर होता है। एक ठंडा आदमी, समझदार आदमी जो सोचता है, समझता है, जागरूक होता है, वो लोगों को जगाने का काम शांति से करता है, उसे जागरूक बोलते हैं। पर भड़काऊ भाषण दे, लोगों के अगेंस्ट बोले और मिले कुछ ना, सिवाय झगड़े के, सिवाय एफआईआर के, सिवाय लड़ाई के, तो उसको उग्र करना बोलते हैं। तो ये समाज को समझना चाहिए, ये सोसाइटी को समझना चाहिए कि आप स्टार से क्या उम्मीद करते हैं, उग्रता की करते हैं या जागरूकता की करते हैं। आपको अगर उग्रता चाहिए तो आप फायरिंग स्पीच सुनिए, फायर, फायरिंग स्पीच के लोगों को बुलाइए, उनको पैसा दीजिए, खूब चंदा इकट्ठा कीजिए। पर अगर आप जागरूकता की बात करते हैं तो उनको बोलिए कि आप जुड़ने जोड़ने का काम कीजिए, जागरूकता का काम कीजिए। एक भंते जी हैं जो इधर पलवल में काम चलाते हैं। अभी किसी ने उनको पैसा डोनेट किया, उन्होंने एक कार्यक्रम लगाया, धम का कार्यक्रम है, ठीक है, जैसे भी उन्होंने लगाया उसमें कोई टिप्पणी नहीं है। पर एक बार वो आए थे मेरे पास में, वो कहने लगे जी आप काम करो। मैंने कहा जी भंते काम क्या करना है, भंतों का काम, धम का काम भंते करेंगे, मैं कैसे करूंगा, मैं तो एक उपासक हूँ, पहली बात। दूसरी बात ये, अगर आप आए हो मेरे घर में और बैठे हो तो मैं आपको थोड़ा सा धम के बारे में बात हो जाए कि देखो संघ एक होना चाहिए।
और संघ अगर एक नहीं होता है तो धम्म नहीं बढ़ सकता। आप बुद्ध को देख लो, उन्होंने अपने संघ को नहीं तोड़ा है। मेरा आपसे निवेदन है कि आपने चीवर अगर लिया है और चीवर, उनका चीवर जैसा भी है, आपने चीवर लिया है तो आप सारे भिक्षुओं से ये अपील करो कि भाई सारे संघ में आओ और एक संघ में आओ, क्योंकि मैं अपील करूंगा या कोई साधारण व्यक्ति अपील करेगा उसमें असर नहीं होगा, पर आप चीवर पहन के अगर अपील करोगे तो लोगों में ये अपील जाएगी। ये जिंदगी का एक बहुत बड़ा काम हो जाएगा, लोग आपको याद रखेंगे अगर आप नाम के लिए काम कर रहे हो कि जी फलाना भिक्खु था जिसने सारे भिक्खुओं को लताड़ा और ये कहा कि सारे भिक्खु एक हो जाओ। वो भंते जी जैसे आए थे कार में बैठ के वैसे चले गए। मैंने बाद में पूछा ये भंते जी आए, मेरी बात को हाँ नहीं किया ना नहीं किया, क्या बात हुई? तो पता चला कि उनका चीवर भी जो है वो नियम के साथ नहीं आया हुआ है, वो चीवर भी उन्होंने बिना नियम के लिया हुआ है। जब चीवर ही बिना नियम के लिया हुआ है तो दूसरे भिक्खु को कहेंगे क्या? वो दूसरा भिक्खु से कह देगा भाई तू पहले चीवर तो ठीक ले ले। तो ये घाल घपाल जो चलता है ना, हम पूछते नहीं, हम जानते नहीं, हम बात नहीं करते, हम बुरा नहीं बनना चाहते, हमको बुरा बनना पड़ेगा। मीठा बनने से काम नहीं चलता। दवाई कड़वी होती है तो लेनी चाहिए, क्योंकि दवाई दवाई है। दवाई मीठी भी हो सकती है, दवाई कड़वी भी हो सकती है, पर अगर कड़वी दवाई है तो छोड़नी नहीं चाहिए हमको। यहाँ जितने भी हमारे लोग हैं उनको खूब बार बार बताया जाता है, भाई प्रश्न करना सीखो, हर बात में प्रश्न करना सीखो, हर बात में पूछो। जिस बात से समाज का फ़ायदा नहीं हो रहा है, सत्तर साल से आप भुगत रहे हो, देख रहे हो कि इस एक्सपेरिमेंट से फ़ायदा नहीं हो, तो उसे पूछो कि बार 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 उस रास्ते क्यों जा रहा है जिस जिस रास्ते पर मंजिल नहीं मिल रही है। पागल हो गया है क्या? हमको भी ले जा रहा है, खुद भी जा रहा है, तो कम से कम वो जा रहा है तो जाए भाड़ में, पर हमको नहीं जाना चाहिए, हमको पूछना चाहिए भाई पहले भी इस रास्ते पे गया था कुछ नहीं मिला, फिर इस, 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 इस पर लेके जा रहा है रास्ते पे तो भी क्या क्या मिलेगा। तो सही मंजिल के लिए सही रास्ता होना चाहिए। इसलिए स्टार्स बहुत नुकसान करते हैं। ये जो सूरज की रोशनी है और स्टार्स की जो रो-, रोशनी है उसमें बड़ा अंतर होता है। ये स्टार जो तारे होते हैं ये अपने आप को सूरज समझ लेते हैं। सूरज तो संघ ही है, क्योंकि वो रोशनी का पूरा पुंज है, रोशनी का संग है। उस सूरज के अंदर हजारों लाखों करोड़ों स्टार्स होते हैं, वो चमकते रहते हैं, पर वो कहीं अकेले नहीं भागते, दिखाई नहीं देते। संघों के अंदर भी हर व्यक्ति स्टार है, पर वो सामूहिक रूप से इसलिए सूरज है। जब भी एक अकेला निकल के भागेगा वो ख़त्म हो जाएगा। इसलिए सारे स्टार्स एक साथ रहेंगे तो सूरज बनेगा, तो चमक बनेगी बढ़िया, तो काम हमारा बढ़िया बनेगा, अदरवाइज बनेगा नहीं, क्योंकि हमको रोशनी चाहिए और रोशनी के लिए हमको इकट्ठा होना पड़ेगा जो हमें पूरी पूरी ताकत दे। यहाँ जो लोग हैं, हो सकता है कि किसी को मेरी बात पसंद आई हो, हो सकता है किसी को मेरी बात पसंद ना आई हो। हम इस पर बहस कर सकते हैं, कोई, कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हमको बहस करके इस बात पर समझना चाहिए कि एकल व्यक्ति ज़्यादा नुकसानदायक है, क्योंकि वो किसी के अधीन नहीं है। संगठन तो किसी के अधीन है नहीं, कम से कम संगठन, संगठन के पदाधिकारियों के या जो लोग होते हैं उनमें अधीन नाम के तो हैं, पर एकल व्यक्ति तो पूरा आज़ाद होता है। कब क्या बोल जाए, कब क्या कर जाए, कब किस पार्टी में चला जाए, कब किस संगठन में चला जाए, कब उल्टा बोल दे, कब सीधा बोल दे, कब बोले, कब ना ना बोले, कब पैसा ले ले, कब पद ले ले, कब पोस्ट ले ले, कब रोए, कब हंसे, कब भड़काने वाला भाषण कर दे, कब पीछे भाग जाए, कब छुप जाए, कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि वो वो बंधा हुआ नहीं है कहीं भी। और फ्री एलिमेंट से कोई लाभ नहीं होता सिवाय नुकसान के। इस बात को समझें, इस बात पर हम बहस करने को तैयार हैं अच्छी तरह से कि एकल व्यक्ति जो बंधा हुआ नहीं है किसी विनय में, किसी नियम में, किसी संघ में, किसी संगठन में, उसका फ़ायदा उसके लिए भी नहीं है, हमारे लिए तो बात ही क्या है। और इनको हमें लताड़ना चाहिए, इनको हमें कहना चाहिए कि तुम समाज को नुकसान पहुंचा रहे हो, इसको नुकसान पहुंचाना बंद करो। और वो नुकसान नहीं पहुंचाते हैं तो हमें उनकी बात सुनना और उनको कहना बंद कर देना चाहिए। अगर हमने इन एकल व्यक्तियों को नहीं रोका तो ये एकल व्यक्ति बाद में जब मरते हैं, जब इनको परेशानी आती है, और मरते सारे हैं, स्टार सारे मरते हैं, जो जो ज़्यादा उम्र के लोग हैं वो अपनी मेमोरी रिकॉल कर लें तो वो पाएंगे कि बहुत सारे लोग भड़काऊ भाषण देने वाले आए, कोई साल में, कोई दो साल में, कोई तीन साल में विदा हो गए। यूट्यूब भरा पड़ा है पिछले सात आठ साल से, आप उसमें चेक कर लो कि पहले ये आदमी बहुत बोलता था, उसके बाद में ये ठंडा पड़ गया, अब बोलता भी नहीं है। ये इसका नुकसान हमें ये होता है कि हम अपनी एनर्जी, अपना टाइम, अपना समय उसमें लगा देते हैं। तो हमें अपना एनर्जी, अपना टाइम संघ में लगाना चाहिए कॉन्सिस्टेंटली, यानी कि लगातार लगाएंगे अगर हम संघ में काम तो हमारी सफलता की गारंटी है। संघों की सफलता की यही गारंटी होती है कि संघ रोज चलते हैं, चौबीस घंटे चलते हैं, शांति से चलते हैं, बढ़िया चलते हैं और धीरे धीरे वो अपनी मंजिल को प्राप्त कर लेते हैं। संघ कभी खाली हाथ नहीं जाते, संघ हमेशा अपनी मंजिल को प्राप्त करते हैं। और एकल व्यक्ति तो बहुत जल्दी मर जाते हैं और संगठन थोड़ी देर बाद मरते हैं, पर संघ कभी खाली हाथ नहीं जाते। ये संघों का नियम है। हमारी खुशकिस्मती है, हमारा अच्छा समय है, या हम ये कहें कि हमारा अच्छा फॉर्चून है, या हम ये कहें कि हमारा अच्छा भाग है। भाग मतलब हिस्सा है, इसी को भाग्य बोलते हैं। भाग्य मतलब भाग के योग्य। हमारा असली भाग है, अच्छा भाग है कि हमें जीते जी हमारा संघ हमारे हाथ में आ गया। और उससे भी अच्छी बात यह है कि हम इसको बढ़ाने के लिए तन मन धन लगा रहे हैं। और उससे भी अच्छी बात यह है कि हमें लगातार परिणाम मिल रहे हैं। परिणाम इस सूरत में कि हम एक दूसरे को जान रहे हैं, हमारे काम निकल रहे हैं, हम बुराइयों से बच रहे हैं, हमारे पैसे जो खर्च होते थे वो बचने लगे हैं, हमें एक विश्वास आ गया है, हमें एक कॉन्फिडेंस आ गया है, हम बहुत तेज़ी से जुड़ते जा रहे हैं, जोड़ते जा रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, जोड़ते जा रहे हैं। और हम सबको ये यकीन हो गया है कि पहले भी संघ ने बचाया था, दोबारा भी संघ ही हमको बचाएगा। इसलिए मेरा यहाँ सबसे निवेदन है कि जो तालकटोरा स्टेडियम में हमारा परिवार समर संत समागम परिवार वाला जो कार्यक्रम होना है, उसमें सब लोग आएँ और अपने अपने आसपास के लोगों से जिक्र करें। जो लोग नए आए हैं उनके कोई सवाल हों तो वो अपने सवाल पूछ लें, कोई पुराने लोग हैं उनका भी कोई सवाल हो वो भी पूछ सकते हैं। तर्क वितर्क होता रहना चाहिए। एक घंटा हमारे पास एग्जैक्ट है, खूब तर्क वितर्क होना चाहिए। और इसी बात पर तर्क वितर्क करें कि एकल व्यक्ति से क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है। जिसके मन में जो बात आए बताए, या बातचीत करेंगे, तर्क करेंगे तो और भी अच्छी बातें निकल के आएंगी। मेरी बात से अगर किसी को कोई परेशानी हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि। और ये वीडियो लक्ष्मण यादव जी और उनके जो फॉलोवर है उन तक जरूर पहुंचा दी जाए। हो सकता है हम गलत हों, वो सिद्ध करें, आए आए पोर्टल पे आके सिद्ध करें। यहाँ सब लोग बैठे हुए हैं कि एकल व्यक्ति कैसे बेड़ा पार करेगा और संघ कैसे बेड़ा पार नहीं करेगा, और कितने एकल व्यक्ति हैं जिन्होंने अब तक हमारा बेड़ा पार किया है, उनकी लिस्ट भी हम ले लें ज़रा, उनसे बात करें, और एकल व्यक्ति के जो नुकसान और नफ़ा फ़ायदे क्या हैं उन पर भी हम बात करें, तो उससे दूध का दूध और पानी का पानी होगा, जो हम सबको बहुत फ़ायदेमंद होगा। संघ नमामि, संघ नमामि, संघ नमामि।